हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का जागो Study Channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग result ka pratishat निकालना सीखेंगे। जी हाँ दोस्तों, सवाल है, मुकेश 500 नंबर का परीक्षा देता है, यदि परीक्षा में 400 नंबर लाया तो परीक्षा में कुल कितना प्रतिशत नंबर लाया, यही हमें पता करना है दोस्तों। यानी यह 400 नंबर मुकेश ने लाया है दोस्तों, यह कितना प्रतिशत के बराबर है यही हमें ज्ञात करना है दोस्तों। तो इसको हम लोग बहुत ही आसान तरीके से पता करेंगे, तो आप वीडियो को अंत तक और ध्यान से जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए दोस्तों, इसमें आपको कुछ खास नहीं करना है। देखिए यह टोटल नंबर कितना है दोस्तों, 500 का है, ठीक है। 500 का एग्जाम हो रहा है, इसको हम जड़ मान लेंगे, ठीक है। और इसी 500 नंबर में से जो है आपका ये 400 निकला है, तो इसको हम डाली मान लेंगे, ठीक है। समझाने का तरीका ये आपको हमेशा याद रहेगा, ठीक है दोस्तों। आपको टोटल नंबर को क्या मानना है, जड़ मानना है। और यह डाली है दोस्तों 400 नंबर, ठीक है, क्योंकि यह 500 नंबर में से ही आपका निकला है, ठीक है। तो इसको हम डाली मानेंगे और 500 को जड़ मानेंगे, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, जड़ जो है हमेशा नीचे रहता है, ठीक है। तो बटा के नीचे हम 500 को ले लेंगे, ठीक है। और 400 को, 400 जो है डाली है दोस्तों, तो 400 को हम ऊपर रख लेंगे, ठीक है, ऊपर रख लिए। उसके बाद हमें इसको प्रतिशत में बदलना है दोस्तों, तो गुणा करेंगे 100 से, ठीक है, 100 से गुणा कर दिए। इतना काम करना है आपको, बस आपका जो है प्रतिशत निकल जाएगा दोस्तों। देखिए इसको हम कटा लेते हैं, नीचे के जो है दो जीरो से ऊपर के दो जीरो को काट लेंगे, ठीक है। अभी क्या बच रहा है दोस्तों, 400 बच रहा है, ठीक है, ऊपर 400 बच रहा है और नीचे 5 बच रहा है, ठीक है। अभी इसको भी हम कटा लेते हैं, कटाएंगे दोस्तों 5 से जो है 40 को 8 बारी में काटेंगे और यहाँ पे एक जीरो है, इसको यहाँ पे लगा लेंगे, ठीक है। यानी अस्सी प्रतिशत प्रतिशत जो है आपका नंबर आ गया, ठीक है दोस्तों। यह 400 नंबर जो है दोस्तों 80% है, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से आप जो है result ka pratishat निकाल सकते हैं दोस्तों। तो चलिए एक और प्रश्न लेते हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। तो दोस्तों हमने यहाँ पर जो है दूसरा प्रश्न ले लिया है। इसमें क्या है दोस्तों कि 700 नंबर का जो है एग्जाम हुआ है, ठीक है। 700 नंबर में जो आपको 350 नंबर मिला है, ठीक है। तो यह 350 नंबर जो है कितना प्रतिशत के बराबर है यह हमें पता करना है दोस्तों। तो क्या करना है आपको, इस 700 को जड़ मानना है, ठीक है। तो जड़ क्या रहता है दोस्तों, हमेशा नीचे रहता है, ठीक है। तो बटा के नीचे इसको हम ले लेंगे और डाली आपका 350 है, ठीक है। डाली हमेशा ऊपर रहता है, इसको हम ऊपर ले लेंगे, ठीक है। इसको हमें प्रतिशत में बदलना है दोस्तों, तो इसमें गुणा करेंगे 100 से, ठीक है दोस्तों। तो हमने 100 से गुणा कर दिया। अब देखिए दोस्तों इसको हम कटा लेंगे तो हमारा प्रतिशत निकल जाएगा। नीचे के दो जीरो से जो है ऊपर के दो जीरो को काटेंगे दोस्तों, तो क्या बचेगा, ऊपर 350 बचेगा और बटा में 7 बचेगा, ठीक है। इसको भी हम कटाएंगे तो देखिए दोस्तों 7 से जो है 35 को 5 बारी में काटेंगे और यहाँ पे एक जीरो यहाँ पे हम लगा देंगे, ठीक है। यानी 50% जो है आपका आंसर निकल गया दोस्तों, ठीक है। यह 50% नंबर है 350। इस तरीके से आप जो है result ka pratishat निकाल सकते हैं दोस्तों। अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसे अपने दोस्तों के साथ भी दोस्तों शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी ये पता चल सके। और चैनल पे दोस्तों आप नए आ रहे हैं दोस्तों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको इसी तरह का वीडियो इस चैनल पे मिलता रहता है। तो चलिए दोस्तों अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।